नमस्कार, आप देख रहे हैं HR News. अभी अभी जो बड़ी खबर आई है वो अहीरवाल में भूचाल मचाने वाली खबर है और खबर ऐसी है जिसने भी सुनी उनके पांव के नीचे से जमीन निकल गई। और खबर इतनी बड़ी है कि जिस पर चर्चा करना बेहद जरूरी है और चर्चा क्यों ना हो उस खबर पे। अहीरवाल के कद्दावर नेता कांग्रेस के कैप्टन अजय सिंह YADAV, जो कि पूर्व मंत्री है, छह बार यहां से विधायक रहे हैं। 2024 में उनका बेटा चिरंजीव राव कांग्रेस की टिकट पे चुनाव लड़ा और आज कहें कैप्टन अजय सिंह YADAV ने, जो कि ओबीसी सेल कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता इस्तीफा दे दिया है और कहें मल्लिकार्जुन खड़गे को अपना इस्तीफा भेजा है और अपने इस्तीफे में उन्होंने बाकायदा नाराजगी जाहिर की है। इतना ही नहीं, उन्होंने ओबीसी सेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष से भी अपना इस्तीफा दे दिया है और ये बहुत बड़ी खबर है। इस पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ है राजनीति विश्लेषक जो है नरेश चौहान जी है, इनसे चर्चा करेंगे क्या मायने हैं, क्योंकि अहीरवाल में आग की तरह ये खबर फैली है, आखिर इसके क्या मायने हैं, किस तरीके के संकेत इससे मिल रहे हैं, क्योंकि आज ही भाजपा की नई सरकार का जो है शपथ ग्रहण समारोह हुआ था और उसके अंदर बाकायदा मंत्रिमंडल का विस्तार भी हुआ था और अभी हाल ही में एक राज्यसभा सीट का चुनाव भी होना है। उसी तमाम चीजों पे चर्चा करेंगे। चौहान साहब, क्या कहेंगे, ये इतनी बड़ी खबर आग लगा देने वाली अहीरवाल के अंदर कैप्टन अजय सिंह YADAV, जो यानी कि सत्तर साल से कांग्रेस के परिवार के रहे हैं, कांग्रेस परिवार से आज वो प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देते हैं और अपने ओबीसी सेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष से इस्तीफा देते हैं।
देखो MOHANLAL जी, आपने सारी बात बता दी, ना कोई भूचाल आएगा, ना आंधी आएगी, ना सुनामी आएगी जैसी कांग्रेस की वो थी।
मल्लिकार्जुन खड़गे को।
भारतीय जनता पार्टी डिक्टेट कर रही है कांग्रेस को पिछले दस साल से। हमने गुजरात में भी देखा, मध्य प्रदेश में भी देखा, सारे खेल बहुत रिमोट कंट्रोल से चल रहे हैं। आज भी शपथ ग्रहण समारोह में हम दो दिन से लगातार कह रहे हैं कि ये कांग्रेस का माल ही तो बेच रहे हैं बीजेपी वाले, और कहीं ना कहीं गुजरात मॉडल पर जो इन्होंने एक हिस्टोरिकल काम कर दिया, तीसरी बार चौधरी ओम प्रकाश चौटाला कहते थे कि जिंदा कौम पांच साल का इंतजार नहीं करती, और वो कहीं ना कहीं अपने जो वोट बैंक में उसमें बूस्ट अप करते थे, विशेष रूप से किसान को और JAAT को। लेकिन आपको याद दिलाऊं मैं, यही उमर अब्दुल्ला जो कल ही उन्होंने शपथ ली है जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री के रूप में, 2014 में बुरी तरह से हारने के बाद जब उनकी पार्टी के नेताओं ने कहा कि हमें 2019 की तैयारी करनी है, उमर ने कहा कि 2019 भूल जाओ, 2024 की तैयारी करो। तो जिंदा कौमें तो वो होती हैं, उसने पहले ही टारगेट, उसने पहले ही टारगेट कर दिया था और 2024 में जीत के दिखाया।
लेकिन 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 इस
जो चौटाला साहब ने कहा जिंदा कौमें पांच साल तक इंतजार नहीं करती, वो ही चौटाला साहब का परिवार ही इस बीजेपी ने दो फाड़ कर दिया, किसान को भी और JAAT को भी आज तीसरी बार घुटने टिकवा दिए। इसी नैरेटिव पर हम बार-बार अहीरवाल का, हम तो शूरवीरों में अति शूरवीर, अग्निवीर और अहीर रेजिमेंट की बात करते करते थक गए, लेकिन अहीरवाल के इन नेताओं ने अपनी काबिलियत दिखा दी कि ये सत्ता के बिना नहीं रह सकते। और जो राज्यसभा की सीट खाली हुई है, जैसे अभी दो घंटे पहले ही आपने हमारी चर्चा में बात करी कि किरण चौधरी को, श्रुति चौधरी को इन्हें बहुत बड़ा लाभ हो गया। हमने जब भी यही कहा कि ये कांग्रेस का माल ही तो बेच रहे हैं, और अब कांग्रेस कप्तान की कहीं ना कहीं ये जो राज्यसभा की सीट खाली हुई है इस पर निगाह है और हो सकता है कि कप्तान राज्यसभा में चला जाए।
नहीं, सवाल सवाल 2024 का चुनाव है ना, चुनाव ही तो हारे, चुनाव हार जीत चलती रहती है। चौदह के अंदर कैप्टन अजय सिंह YADAV हारे, फिर उठ खड़े हुए, उन्नीस में उनका बेटा चुनाव जीता। लेकिन अब ऐसी क्या आफत आ गई, किस तरीके से?
आपने नहीं देखा बहत्तर सीटें, बहत्तर टिकटें। हमने अपने विश्लेषण में कहा था कि RAHULGANDHI को पार्लियामेंट में भी जो डील हुई, आठ और दो की बजाय पांच पांच का जो आया कि भाई अब शायद RAHULGANDHI नब्बे की नब्बे टिकटें डायरेक्ट बांटेगा, क्योंकि उसने दो यात्राओं के माध्यम से ग्राउंड लेवल तक की उसके पास, लेकिन बेहतर टिकटें हुड्डा को दे दी। और रिजल्ट क्या हुआ?
तो ये हुड्डा को हुड्डा हुड्डा को देना बड़ा गलत हुआ। क्यों?
रिजल्ट क्या हुआ? रिजल्ट ये हुआ कि आई हुई सरकार थाली में रख के और भारतीय जनता, तो कहीं ना कहीं सुई, शक की सुई घूमती है, तो उसमें कप्तान जैसा आदमी जो भाग्य के सहारे छह बार जीत गया, वरना उसकी ए, काबिलियत तो वो अपने आप ही बताता है कि मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष ओबीसी का हूं, मैं हाई कमांड के वहां बैठता हूं, उस दफ्तर में बैठता हूं और मेरी टिकट नहीं मिली लोकसभा में। तो कहीं ना कहीं पहले आप, पहले आप के हुड्डा इससे पहले कोई गेम खेले, क्या आवश्यकता थी हुड्डा को दीपेंद्र हुड्डा से राज्यसभा की सीट खाली करवाना, वो राज्यसभा की सीट बीजेपी को देना, फिर लोकसभा में आना, वो भी डील करके, और अब चीफ मिनिस्टर भी हम, राज्यसभा भी हम, लोकसभा भी हम, टिकटें भी हम बांटें, लीडर ऑफ अपोजिशन भी हम, पार्टी के अध्यक्ष भी हम। इसलिए ये चुग्गा डालने के लिए तैयार रहती है बीजेपी कि गुजरात की तरह से बीजेपी उभर ही ना पाए दो, कांग्रेस दो तक और इनका मिशन पूरा हो जाए, जिसको जो उसकी औकात है उसके मुताबिक दाना डालो और अपने फोल्ड में लो। यह है सबसे बड़ा गेम प्लान।
तो ये कांग्रेस आला कमान को नहीं दिख रहा कि हुड्डा ने हुड्डा ने कितना बड़ा गेम खेला, किस तरीके से खेला।
अरे कांग्रेस आला कमान, कांग्रेस आला कमान अब कर, करे क्या? कांग्रेस आला कमान का भी सामने है, रिजल्ट आने से पहले, चुनाव होने के बाद वो विदेश में चले जाते हैं, विदेश से कब आते हैं, कब चले जाते हैं, क्या करते हैं, क्या नहीं करते, वो सामने।
तो कल जिस तरीके से हुड्डा के निवास पर जो विधायक गए और शक्ति प्रदर्शन करा, तो ये दबाव की राजनीति कहीं ना कहीं आपको लगता है कांग्रेस को दबाने के लिए राजनीति की जा रही है या अपनी खाल बचाने के लिए की जा रही है?
अब ये तो देखना होगा, ये तो देखना होगा कांग्रेस हाईकमांड क्या करती है। ये तो खुला चैलेंज दे दिया हुड्डा ने और दिल्ली में बैठ के दे दिया। अब ये कांग्रेस हाईकमांड उनके ऊपर इससे बड़ा डिसिप्लिनरी एक्शन, ये अनडिसिप्लिन, ये अनुशासनहीनता और क्या हो सकती है? कल आप चंडीगढ़ में बुला रहे हो विधायकों को और एक आपका जिसको आपने कमांड दे दी, फ्री हैंड दे दिया, वो दिल्ली में आपकी नाक के नीचे आपको ठेंगा दिखा रहा है कि आप चंडीगढ़ क्या बुला रहे हो।
तो ये माना जाए कि घर के चिराग से घर को आग लग रही है, या अपने ही लोग कांग्रेस को दीमक की तरह खा रहे हैं।
विधायक तो मेरे पास है, बिल्कुल लग रही है, चौड़े है, बिल्कुल चौड़े है। सारे विश्लेषण, सारे जो विश्लेषज्ञ हैं वो सब कह रहे हैं कि ये मिली भगत
तो ये अहीरवाल की अहीरवाल की जो सीटें गई, ये किसकी वजह से गई फिर? या लगता है कि हुड्डा का प्रचार ना करने के लिए आना हुआ, या रंगा की गई, रंगा भी नाराज हो रहे हैं, उधर जगदीश को टिकट मिली, सारथी वो बना था, फिर चुनाव हार गए। तो तमाम चीजों पे क्या लगता है मोटे डील की वजह से नुकसान हुआ है, या आपको क्या लगता है अंदर खाते स्लीपर सेल ये लोग बन गए?
सारी डील। हम तो MOHANLAL जी जब बोर्ड ही, की बोर्ड ही वहां कहीं ना कहीं काबू किया हुआ है, तो स्लीपर सेलों की तो कहां तक गिनती करोगे? हम नहीं कह रहे, नेशनल मीडिया, यूट्यूबर और जो विश्लेषक हैं वो इस बात को उजागर कर रहे हैं। हम तो क्योंकि ग्राउंड जीरो पर बैठे हैं, हमें दिखाई दे रहा है, हमारे सामने ये चीजें हो रही हैं।
बिल्कुल ठीक आपने कहा, हम कोशिश कर रहे हैं लगातार कैप्टन अजय सिंह YADAV से बात हो, क्योंकि उनके बेटे चिरंजीव राव का भी फोन नहीं उठ पा रहा है और ना वो कैप्टन अजय सिंह YADAV उठा रहे हैं। लेकिन जो ट्वीट आया उस पर हमने एक चर्चा की, लेकिन जिस तरीके के हालात और स्थिति है, ये लगता है अब अहीरवाल की राजनीति एक नए मोड़ पे जा सकती है। अगर ये बात सत्य है, कहीं ना कहीं जिस तरीके का इस्तीफा दिया है तो कैप्टन की नाराजगी कांग्रेस से बड़े लेवल पर है और जिस तरीके से चुनाव हारे, क्योंकि एक लहर के अंदर जिस तरीके से लोगों ने कहे कि कांग्रेस के साथ आकर के चुनाव लड़ा और उसके बावजूद अगर कांग्रेस का सफाया हो गया तो ये बड़ा कांग्रेस के लिए चिंतन का विषय है। और ऐसे के अंदर कुछ नेता किस तरीके से कांग्रेस पार्टी को अपनी विपोती मानते हैं और कांग्रेस के अंदर रहकर के ही कांग्रेस की जड़ें काट रहे हैं, उसकी नाराजगी कहीं ना कहीं कैप्टन अजय सिंह YADAV की लोकसभा चुनाव में भी भड़की थी, जब उनका टिकट कटा था, बब्बर को लाया गया था, लेकिन वो मान गए थे।
लेकिन अब बेटा भी चुनाव हार गया, वो टीस कहीं ना कहीं, दर्द कहीं ना कहीं कैप्टन अजय सिंह YADAV में है। और आने वाले दिनों में क्या तस्वीर होगी वो भी हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे। चौहान साहब ने बड़े विस्तार से बताया किस तरीके से कांग्रेस के अंदर कांग्रेस के लोग ही कांग्रेस की घुर खोद रहे हैं, अब किसके इशारे पे खोद रहे हैं, किस तरीके से तमाम चीजें हो रही है, कौन बीजेपी के अंदर कांग्रेस का स्लीपर सेल है जो ये तमाम चीजें कर रहा है। फिलहाल चौहान साहब ने बड़े विस्तार से आपको बताया। फिर आएंगे नए अपडेट पे, तब तक के लिए नमस्कार।